हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह welcome करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class six to twelfth. मतलब यहां पे कुछ चैप्टर्स देखने के बाद आपको किसी भी तरीके का गोल्ड सब्सक्रिप्शन या प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं क्वालिटी कंटेंट एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे फिजिक्स सब्जेक्ट के साथ, एंड हमने साथ मिलकर के हमारे सभी चैप्टर्स के concept videos, one shot revision, उसके साथ साथ हमने MCQs, NCERT solution, previous year questions and most important question paper की पूरी सीरीज को खत्म कर लिया भाई। तैयारी हो चुकी है हमारी पूरी इस चैप्टर की और हम अब प्रिपेयर्ड हैं एक एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए, कॉन्फिडेंट भी हैं बहुत हद तक। तो जब हमें एक एग्जाम में अपीयर होने जाना होता है तो उसके पहले क्यों ना हम उसको एक बार चेक कर लें। तो इसी क्रॉस चेकिंग के लिए, सेल्फ इवैल्यूएशन के लिए मैग्नेट ब्रेन्स लेकर के आता है magnet brains test paper की सीरीज को, जहां पर हम आपके लिए एक क्वेश्चन पेपर देते हैं जिसको आप सॉल्व करते हैं एंड हम मिलते हैं अपने सॉल्यूशन वीडियो के साथ में, जहां पर आप अपने आप को क्रॉस वेरीफाई करते हैं एंड सेल्फ इवैल्यूएशन करते हैं। भाई सबसे बढ़िया इवैल्यूएटर कौन है? आप स्वयं। आपने अपने आप को इवैल्यूएट कर लिया तो फिर कोई समस्या आनी ही नहीं आगे। तो इसी सेल्फ इवैल्यूएशन के लिए आपके सामने स्टार्ट किया गया है ये Magnet Brains test paper series को, जहां पर सिक्स टू ट्वेल्थ के सभी क्लासेस के सभी सब्जेक्ट्स, पूरे ही सब्जेक्ट के टेस्ट पेपर आते हैं भाई। तो इस सिलसिले में हमारे पास आया था पेपर ध्वनि चैप्टर का, sound चैप्टर का, जिसको आपने I hope कि सॉल्व कर लिया है। अब बारी है उसके आंसर को क्रॉस वेरीफाई करने के लिए, एक मॉडल आंसर के साथ में कंपेयर करने की बारी है भाई। तो चलिए ना शुरू करते हैं हम इस सिलसिले को, जहां पर सबसे पहले हमको मिलता है क्या भाई, एमसीक्यूज, ठीक है ना। इसके बाद हमको मिलते हैं क्या, वह है short answer type, very short answer type, उसके बाद short answer type and long answer type, जिसके बीच में न्यूमेरिकल्स भी मिलेंगे, थ्योरीज भी मिलेंगी, कंसेप्ट्स भी मिलेंगे, सब कुछ। तो चलिए हम जरा चेक करें हमारे सबसे पहले क्वेश्चन को। वेल और हाथी उत्पन्न करते हैं भाई, वेल है और हाथी, ये दोनों किस तरीके की ध्वनि उत्पन्न करते हैं? अल्टीमेटली उत्पन्न करने का यहां पे क्या मतलब है भाई? यहां इनके उत्पन्न करने का मतलब है ध्वनि से। ध्वनि चैप्टर पढ़ रहे हैं तो ध्वनि से ही मतलब है भाई। तो कौन सी ध्वनि उत्पन्न करते हैं भाई? अवश्रव्य ध्वनि, पराश्रव्य ध्वनि या अपराश्रव्य ध्वनि, ठीक है। तो देखिए ये जो ध्वनि उत्पन्न करते हैं हाथी और वेल, हमें जब पता है कि हमारे पास एक ध्वनि की रेंज है, जो हमारी रेंज है बेसिकली, हम इस रेंज को सुन सकते हैं 20 से 20,000 हर्ट्ज तक, यही हम सुन सकते हैं ना भाई। अच्छा, इसके जो नीचे मतलब इससे जो पहले की ध्वनि होती है उसको हम कहते हैं अवश्रव्य, और इससे जो बाद की ध्वनि होती है मतलब इससे ज्यादा फ्रीक्वेंसी की जो ध्वनि होती है उसको हम कहते हैं पराध्वनि।
अब भाई एक बात और समझ में आती है कि ऐसी ध्वनि जो कम होगी उसको सुनने के लिए क्या करना होगा। आपको याद रखने के लिए एक बढ़िया सा तरीका बताते हैं। ये ये जो हमारे कान के ये वाले जो हिस्से ऐसे बने होते हैं ना, ये काम करते हैं रिफ्लेक्टर के। कोई भी sound आएगा तो उसको क्या करेंगे, रिफ्लेक्ट करके कान के अंदर तक पहुंचाने के। अब ये छोटे छोटे से हैं, 20 से बीस हजार हर्ट्ज तक की चीजों को मतलब रिफ्लेक्ट बैक कर सकते हैं। लेकिन हाथी को देखिए तो हाथी को ये इतने बड़े बड़े कान होते हैं भैया, उतने बड़े कान काहे के लिए होते हैं? वैसा पंखा करने के लिए थोड़ी होते हैं उसके कि भाई ऐसा हवा कर रहा है वो, ठीक है। खैर वो काम में भी लेते हैं भाई, हवा भी कर लेते होंगे, बट उनके जो इतने बड़े कान होते हैं उसके पीछे सिंपल सा रीजन है कि छोटी से छोटी ध्वनि भी आएगी ना तो उनके कान से रिफ्लेक्ट होकर के उनके कान की जो नली होगी वहां तक पहुंच जाए, ठीक है ना। तो मतलब इतना बड़ा सा जो उनका कान का अग्रभाग जो होता है उसके पीछे कारण क्या है भाई, छोटी से छोटी ध्वनि को भी रिफ्लेक्ट बैक कर देना। तो छोटी ध्वनि ना तो पराध्वनि तो होगी नहीं, छोटी कौन होगी, जो अवश्रव्य हो, जो 20 हर्ट्ज से भी कम की हो। तो भाई वेल और हाथी दोनों मिलकर के, दोनों मिलकर के अर्थात दोनों अलग अलग है ना, बट दोनों ही किसको सेंस कर पाते हैं भाई, तो दोनों ही अवश्रव्य ध्वनि को सेंस कर पाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं जरा इसको चेक करते हुए, तो ख करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड, मस्तिष्क में ध्वनि की संवेदना बनी रहती है कब तक? कहते हैं ना भाई एक कान से सुना और दूसरे से गायब, ऐसा आमतौर पे आप सुनते ही रहते हैं कि भाई एक कान से सुना और दूसरे कान से उड़ा दिया। इसका मतलब क्या होता है? तो भैया ये तो वास्तविकता है ना, होता ही ऐसा है, दूसरे कान से उड़ता नहीं है, बस होता इतना सा है। जो हम सुनते हैं इसका असर हमारे दिमाग पे सिर्फ और सिर्फ वन अपॉन टेन सेकेंड तक ही होता है, ठीक है। कितना देर भाई, वन अपॉन टेन सेकेंड। फिर भी लोग कहते हैं कि भैया उनकी सुनी और उसके बाद हमारी दुनिया ही बदल गई। तो भैया ऐसा होता ही नहीं है। सुनना की जो हमारे दिमाग पे जो असर होती है, जो सुना उसका कितना देर होता है भाई, सिर्फ वन अपॉइंट टेन सेकेंड तक ही होता है, उसके बाद वो ऐसी ही खत्म हो जाती है। बट अब आपके काम की चीज होती है तो वो आप सेव करके रख लेते हैं। अदरवाइज जो एक नॉर्मल प्रोसेस है कि कान खुले हैं, आवाज जाएगी जाएगी, जो भी ध्वनि उत्पन्न होगी वो आपके कानों में तो जाएगी जाएगी, ब्रेन उसको प्रोसेस करेगा। आप ऐसा मना नहीं कर सकते भाई आवाज मत आओ, ऐसा कुछ नहीं कर सकते। तो मतलब वो जो ध्वनि आ रही है उसका इंपैक्ट हमारे ब्रेन पे बना होता है वन अपॉन टेन सेकेंड तक, एक बटा दस सेकेंड। अब एक बटा दस सेकेंड को पॉइंट में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, पॉइंट वन सेकेंड, सिंपल है ना। कौन सा ऑप्शन यहां पे दिख रहा है भाई, तो मुझे दिख रहा है सेकेंड नंबर ख option is the correct one, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ जाया जाए अपने अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ।
तो यहां पे कह रहे हैं निम्न दाब का क्षेत्र क्या कहलाता है? एक ऐसा क्षेत्र जहां पर प्रेशर कैसा हो भाई, लोअर प्रेशर हो, कम प्रेशर हो। देखिए हाई प्रेशर होता है तो चीजें संपीड़ित होती है ना, एक दूसरे में अक्यूमुलेटेड होती है, मतलब एक जगह पे सब इकट्ठी होती है, और जैसे ही दाब घटता है सब दूर दूर हो जाते हैं, ठीक है ना। जैसे ही स्कूल में क्लासेस में भाई जैसे कोई टीचर आ जाता है तो सब व्यवस्थित आराम से अपनी जगह पे आ जाते हैं, और जैसे ही टीचर बाहर और अपन सब ग्राउंड में, ग्राउंड में मतलब क्या दूर दूर, मतलब जब दाब कम हुआ, प्रेशर कम हुआ आपके ऊपर, तो सब दूर दूर। तो निम्न दाब का क्षेत्र किसको कहेंगे भाई? तो निम्न दाब का जो क्षेत्र होता है यह है विरलन, और जो संपीड़न है ये हमेशा ही उच्च दाब का क्षेत्र होता है। ये जो है ये हमेशा ही क्या है भाई, ये उच्च दाब का क्षेत्र है, ठीक है। संचरण मतलब तो चलना होता है भाई, और आवृत्ति ये फ्रीक्वेंसी है। फ्रीक्वेंसी मतलब क्या है भाई कि number of cycle per second, एक सेकंड में पूर्ण होने वाले चक्कर। तो इनका क्षेत्र दाब से लेना देना नहीं था, क्षेत्र दाब से लेना देना सिर्फ इन दोनों का था, विरलन और संपीड़न। जहां पे विरलन जो है वह निम्न दाब और संपीड़न जो है वह उच्च दाब। जब किसी को संपीड़ित करते हैं, प्रेशराइज करते हैं, तो उच्च दाब बनेगा भाई। आंसर इसमें क जो है ये बिल्कुल सही है। चलिए तो भाई ये भी आपका सही बना हुआ होगा, I hope. हम बढ़ते हैं अपने फोर्थ की तरफ। स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है भाई? स्टेथोस्कोप जो डॉक्टर भैया कान में लगा लेते हैं हेडफोन जैसा, और इसके बाद वो पेशेंट को चेक करते हैं, उनकी सांस की गति को चेक कर पाते हैं, अलग अलग तरीके की जो ध्वनि सांसों के द्वारा प्रोड्यूस होती है उसके जरिए वो पता लगा पाते हैं कि किस प्रकार की परेशानी, किस प्रकार की बीमारी है। तो वो क्या होता है उसके अंदर, तो देखिए ना, ये भैया इस तरीके से कुछ ऐसी कुछ अरेंजमेंट होती है, ठीक है। इस अरेंजमेंट में क्या होता है भाई, तो यहां पर यहां पर ये गोल सा एक पार्ट है, इस जगह से क्या करते हैं भाई, तो sound जो है कहीं पे रखेंगे, यहां से sound वेरिएट होगा और वो sound ऐसे परावर्तन होते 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 यहां से टुकड़ों में बट करके इस कान पे और भी कुछ वेव्स चल करके आएंगी, तो वो दूसरी वेव भी चल करके आ रही है, ये इधर से होती हुई इस कान में। तो ये मल्टीपल रिफ्लेक्शन के ऊपर बेस्ड है। ये क्या हो रहा है भाई, यहाँ पे परावर्तन हो रहा है, किसका, ध्वनि का। तो ध्वनि का अपवर्तन, देखिए अपवर्तन का मतलब होता है एक दूसरे मीडियम में चले जाना, एक दूसरे माध्यम में चले जाना। तो ध्वनि इस तरीके का कुछ काम नहीं कर रही भाई, यहाँ पर दूसरे माध्यम में नहीं जाया जा रहा। ध्वनि का परावर्तन करेक्ट है क्योंकि देखिए ये क्या हो रही है, रिफ्लेक्ट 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 एंड वो कानों तक पहुंच रही। ध्वनि की गति से खैर और तीव्रता से, इन दोनों से कुछ विशेष नहीं भाई, इसका जो सिद्धांत है वो परावर्तन पे आधारित है।
मेजर क्या कर सकता है? तो भाई वो गति के गति वेरिएट कर सकती है, तीव्रता भी वेरिएट कर सकती है, लेकिन सिद्धांत नहीं है ये। सिद्धांत क्या है भाई? ध्वनि का परावर्तन। ख इज द करेक्ट वन. चलिए भाई आगे बढ़ जाया जाए जरा अपने फिफ्थ क्वेश्चन पे। यहां पे कह रहे हैं एकांक समय में दोलनों की कुल संख्या क्या कहलाती है। एक आ, एक फिक्स टाइम में number of repetition, number of दोलन क्या कहलाएगा भाई? तो इसी चीज को हम कहते हैं हमारा आवृत्ति। कैसे? तो जैसे समझ लीजिए कुछ इस प्रकार, मैं अगर एक वे प्लॉट करता हूं, ये एक साइकिल यहां से यहां तक चले, ये दो साइकिल यहां से यहां तक चलेंगे तो ये तीन साइकिल, ठीक है, मतलब ये तीन पूर्ण तरंगे बन गई। अब यहां से जो चले थे और यहां तक पहुंचे, अगर यहां से यहां तक चलने में हमारा लग रहा है क्या टी सेकेंड, ठीक है, तो इसकी आवृत्ति मतलब एक बार इसने एक साइकिल इसने कंप्लीट किया। अगर मान लीजिए एक सेकेंड में एक बार कंप्लीट करा है तो ये आवृत्ति एक निकलेगी। लेकिन अगर एक सेकेंड में ही इसी टी टाइम में मान लीजिए कोई दूसरी वेव है जो ऐसी चल रही है, तो इसने क्या किया भाई, ये एक यहां से फिर से चला दो, दो से ये कितना टू एंड हाफ वेव इसने कंप्लीट कर लिया, कितने उसी टी टाइम में। तो मतलब एक बात समझ में आती है कि नंबर ऑफ रिपीटेशन, जितनी बार एकांक समय में जितनी बार वो अपने साइकिल्स कंप्लीट करेगा, इसी चीज को हम कहते हैं आवृत्ति। और तरंग दैर्ध्य किसको कहते हैं भाई? तो तरंग दैर्ध्य ये है, ये दो क्रमागत श्रृंग या दो क्रमागत गर्त, इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है जिसको हम लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं, इसको कहते हैं तरंग दैर्ध्य। तरंगों की दूरी, ये है तरंग दैर्ध्य भाई, ठीक है। फिर ऐसी आती है तारत्व और प्रबलता, मतलब इंटेंसिटी sound की और दो sound वेव्स के बीच की डिफरेंस। तो आंसर क्या है भाई हमारा? ख, आवृत्ति है ये। अगले क्वेश्चन बढ़ता हूं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, भूकंप मुख्य प्रघाती तरंगों से पहले किस प्रकार की ध्वनि उत्पन्न करते हैं? देखिए जब अर्थक्वेक आता है तो अर्थक्वेक आने से पहले रिएक्टर स्केल पे हम मेजर कर पाते हैं कि इस भूकंप की तीव्रता कितनी है, और हमें कुछ ऐसे संसूचक हैं जिसके जरिए पता चल जाता है भूकंप आने से पहले ही कि भूकंप आने वाला है, क्योंकि भूकंप आने से पूर्व में ये जो हलचल पैदा होती है वो पृथ्वी के नीचे जो टाइटेनिक प्लेट्स होती हैं उसके जरिए होती है। उन प्लेट्स के खिसकने के कारण भूकंप आता है। तो हम पृथ्वी के नीचे ड्रिल करके एक रॉड जैसा महसूस कर लीजिए, क्योंकि बहुत कॉम्प्लेक्स सर्किटरी होती है, बट आप ऐसा समझ सकते हैं सिंपली, ये हमारी पृथ्वी है, इसमें हमने क्या किया भाई, हमने ऐसा ड्रिल किया, इसको क्या कर दिया भाई, इसको ड्रिल किया। ड्रिल करके एक इस तरीके से रॉड जो फ्री हो, जो हिल सके, लेकर के आए। इसके जरिए उठा करके ऐसा एक पेन कनेक्ट कर दिया और यहां पे एक पेपर है, यहां पे समझ लीजिए क्या है भैया, एक ऐसा पेपर है। अब क्या होगा, अगर भूकंप आएगी तो ये पेन क्या होगा, ये हिलेगा। ये पेन के हिलने के कारण इस पे ऐसे डायग्राम्स ड्रॉ हो जाएंगे। ये डायग्राम्स क्या शो कर रहे हैं भाई, तो देखिए ऐसा वेव जैसा ऐसा ड्रॉ होगा। अगर मैं इसको बात करूं तो भैया यहां से मुझे बहुत कुछ पता चल जाता है। यहां से मुझे इसकी एम्पलीट्यूड पता चल जाती है, कितनी तीव्रता का भूकंप आ रहा है, अगली लाइन आई और तेज होती जा रही है, मतलब तीव्रता समझ में आ सकती है कि भाई इतनी दूरी पर इतनी तीव्रता से आ रही है, उसकी चाल समझ में आ सकती है, सब कुछ। तो मतलब एक बात समझ में आती है कि मुख्य प्रघाती तरंग, मतलब जब भूकंप कंप्लीटली आ जाए उसके पहले ही ये जो वेव निकल रही है, इस वेव को किस कैटेगरी में रखें, क्या ये पराश्रव्य ध्वनि की कैटेगरी में, अवश्रव्य में आएगी, श्रव्य में आएगी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो भैया ये जो ध्वनि आएगी ये धीमी आएगी, स्लो डाउन आएगी, मतलब अवश्रव्य आएगी। पराध्वनि तो वो होती है जो बीस हजार हर्ट्ज से ज्यादा हो, हमारी सुनने की क्षमता से ज्यादा। तो ये हमारी सुनने की क्षमता से ज्यादा की ध्वनि नहीं होती, उससे कम ही होती है भाई। कैसे? हमारे सुनने की क्षमता से, तो हमारे सुनने की क्षमता से कम की ध्वनि अवश्रव्य होती है, ठीक है। श्रव्य होती तो भैया भूकंप आना ऐसे ही पता चल जाता, आपको इतना सारा लफड़ा करने की, इतनी सारी चीजें बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ती, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। एंड ये है हमारा, निम्नलिखित में से कौन अवश्रव्य ध्वनि सुन सकता है? इनमें से कौन है जो अवश्रव्य ध्वनि को सुन सकते हैं भाई? तो इनमें से जैसे कुत्ते की बात करें तो ये भी कंपैरेटिवली अगर हम बात करते हैं तो ये हमसे थोड़ी सी हियरिंग रेंज और इसकी कम होती है, ठीक है ना। ये हमसे थोड़े से और कम sound को सुन सकता है भाई। चमगादड़ की बात करें तो ये तो पराध्वनि को स्टेरिलाइजेशन करते हैं, अल्ट्रासाउंड्स, ठीक है, तो चमगादड़ भी नहीं हुआ। आगे आता है क्या, राइनोसोरस, गेंडा। गेंडा जो है ये जनरली अवश्रव्य ध्वनि को सुन लेता है भाई, ये पांच हर्ट्ज तक की ध्वनि को सुन सकता है। तो मतलब इसका आंसर आता है कि इसके अकॉर्डिंगली भैया राइनोसोरस गेंडा हो जाना चाहिए। और मनुष्य तो पता ही है भैया श्रव्य ध्वनि को ही सुनते हैं, कितना, बीस से बीस हजार, क्योंकि हमने अपने बेसिस पे ही तो इन सबको कैटेगराइज किया कि ये अवश्रव्य होगा, ये पराध्वनि होगा और ये श्रव्य होगा। श्रव्य मतलब जो मनुष्य सुन सकता है, ठीक है ना। चलिए तो भाई ग इज द करेक्ट वन, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं हम जरा क्वेश्चन नंबर एट पे। तो एट से हमारा शुरू हो जाता है भाई अति लघु उत्तरीय। ये भी एक नंबर में आता है। जनरली इसको कहते हैं कि भैया एक वाक्य में उत्तर दीजिए या एक शब्द में उत्तर दीजिए, इस तरीके के ये प्रश्न होते हैं, ठीक है ना। इनके आंसर एक शब्द या एक वाक्य में ही आएंगे। तो क्या कह रहे हैं भाई, ये कह रहे हैं संपीड़न किसको कहते हैं।
तो जब वेव्स की बात कर रहे हैं, जब हम ध्वनि संचरण की बात करते हैं, तो ध्वनि संचरित होते समय दो तरीके हैं भाई, संपीड़न विरलन, फिर संपीड़न फिर विरलन, ठीक है, कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन, फिर कंप्रेशन फिर रेयरफैक्शन। तो ये कह रहे कंप्रेशन किसको कहते हैं? तो जब ध्वनि के द्वारा एक उच्च दबाव का क्षेत्र उत्पन्न हो सके, ठीक है, हाई प्रेशर क्रिएट कर सके, उसी को कहते हैं भैया हम संपीड़न, ठीक है ना। तो देखिए, जब कोई कंपमान वस्तु आगे की ओर कंपन करती है तो वो अपने सामने वायु को धक्का देती है, इसे संपीड़न करती है, जिसके कारण एक उच्च दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है, जिसे संपीड़न कहते हैं, कंप्रेशन कहते हैं। ये ये जब ये देखिए, ये वायु के कण हैं, ये बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूटेड है भाई, लेकिन जैसे ही यहां पे ये आगे की तरफ इसको धक्का देगा तो ये वाले कण, ये दो तीन लेयर मान के चलिए, ये आपस में चिपक गए, तो उच्च दबाव का क्षेत्र उत्पन्न हुआ ना, ये चिपक गए ना, तो ये क्या कर गए, ये संपीड़ित हो गया, यहाँ पे संपीड़न देखने को मिल रहा है, ठीक है। और इसका विपरीत अगर ये दूर जाएगा तो ये जो इतने भी पास पास है ये और दूर दूर फैल जाएंगे, तो उसको क्या कहते हैं हम, उसको कहते हैं रेयरफैक्शन, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे, विरलन किसे कहते हैं? तो विरलन किसे कहते हैं भाई? जब वहां पर निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न करेंगे, जब ये दूर जाएगा निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न करेगा तो इसको विरलन कहते हैं। क्या भाई? जब कंपमान वस्तु पीछे की ओर कंपन करती है तो एक निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है, जिसको विरलन कहते हैं, जिसको रेयरफैक्शन कहते हैं भाई, ठीक है ना। इसको समझने का एक और तरीका है अपने पास में, जैसे आपने पंप, हवा भरने का जो पंप होता है भाई, साइकिल में, फुटबॉल में जिससे हम हवा भरते हैं, वो जो हाथ से जो पंप संचलित संचालित होता है उसकी मैं बात कर रहा हूं। ये इधर साइड से पूरा पैक होता है, ये पूरा पैक है, और इसका जो दूसरा सेगमेंट है यहां पर, यहां पर एक वॉशर लगी होती है, यहां से एक हैंडल बना होता है जिसको पकड़ के हम क्या कर रहे होते हैं, इसके अंदर पुश। तो जब इसको पुश करेंगे, ये इसका बेस वाला हिस्सा है भाई, थोड़ा सा मोटा ही रहेगा क्योंकि प्रेशर ज्यादा पड़ने वाला है। इसको हमने ऐसा पुश कर दिया। दोनों ही स्टेजेस में अगर हम देखें तो क्या देखने को मिल रहा है भाई, यहां पर जो गैस के कण होंगे वो ऐसे दूर दूर होंगे, ठीक है। लेकिन जब इसको और पुश किया तो अब यही गैस के कण, चूंकि वॉशर चल के आई है तो ये क्या कर दिया, ये देखिए गैस के कण कैसे आ गए, ये पूरे गैस के कण पास पास आ गए। ये पूरे गैस के कण जब पास पास आ गए तो आपको यहां पर दिख रहा होगा कि ये दूर दूर है, मतलब ये विरलन है। विरलन कब होगा? जब आप इस पंप को इधर ले जाइएगा पीछे की ओर, और जब इसको आगे की ओर ले जाइएगा तो ये क्या बनेगा, ये संपीड़न।
ये कंप्रेशन है, ये रेयरफैक्शन है, ठीक है ना। इसी कंप्रेशन को तो रिलीज करने के लिए जब यहां पे हम नोजल लगा देते हैं, यहां पर भी लगाते हैं, तो इस नोजल से ये हवा क्या करता है भाई, तो इस नोजल से हवा बाहर की तरफ, बाहर की तरफ हम निकाल पाते हैं। अगर ये प्रेशर नहीं होगा तो बाहर हवा जाएगी क्या, या फिर आप जिस वॉल्व के जरिए साइकिल में भरना चाह रहे हैं, साइकिल के टायर इनफैक्ट, और या फिर फुटबॉल में भरना चाहते हैं तो उसमें जा पाएगी क्या, तो ऑब्वियसली नहीं जा पाएगी। जब आप यहाँ पे प्रेशर क्रिएट करते हैं, संपीड़ित करते हैं, तो इसी प्रेशर को रिलीज करने के लिए वो आगे निकल जाता है, ठीक है। तो मतलब नाइन्थ का भी आंसर आपको समझ में आ चुका है। हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेंथ पे। टेंथ कह रहे हैं भाई, ध्वनि तरंग के ग्राफ में तरंग का श्रृंग और गर्त क्रमशः क्या निरूपित करते हैं। अगर एक ध्वनि तरंग है, इसमें एक ग्राफ अगर हम ड्रॉ करते हैं तो उसमें जो श्रृंग है और जो गर्त है वो क्या निरूपित करते हैं। तो भाई जो श्रृंग है वो हमेशा ही संपीड़न को, और जो गर्त है वो हमेशा ही विरलन को। जो अभी संपीड़न और विरलन हमने बनाया था उसी तरीके से देखिए, एक वेव है, ये रही एक साइकिल, ये एक दूसरी साइकिल ये, तो ये जो टॉप्स आते हैं ये पूरे टॉप को हम क्या कहते हैं, इनको ही कहते हैं हम श्रृंग, ठीक है। इसी को हम कहते हैं क्रस्ट, इसी को कहते हैं श्रृंग, और इसको कहते हैं हम गर्त। और भी नाम से जानते हैं भाई, इसको टॉप्स के नाम से भी जानते हैं, या फिर आप इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि ये जो है ये हिल्स हैं, और इनको क्या कहूं तो भाई इनको कह सकता हूं ये वैलीज हैं, ठीक है ना। मतलब एक पहाड़ की चोटी है और दूसरे पहाड़ की खाई है, तो ऐसा भी समझ सकते हैं, हिल्स एंड वैलीज के जरिए भी समझ सकते हैं। क्या होता है तो यहां पे ये जितने भी शिखर दिख रहे हैं ये सभी बताते हैं हमारे संपीड़न को, और जितने भी वैलीज दिख रहे हैं ये सभी बता रहे हैं हमारे किसके, गर्त को। क्योंकि जब हम sound की बात करें, स्पेशली sound में ही ये कुछ बात कर रहे हैं भाई हम, क्योंकि ध्वनि तरंग ग्राफ की बात कर रहे हैं तो sound में ही बात कर रहे हैं। यहां पर ये जो श्रृंग और जो गर्त बन रहे हैं ये उसका इक्विवेलेंट है। ये जो हमारी चलती है अनुदैर्ध्य तरंग, ठीक है ना, वो उसके वजह से ये है भाई, ठीक है। दो तरीके से हमारे पास है, एक जो हमारी sound वेव चलती है वो चलती है लॉन्गिट्यूडनल। लॉन्गिट्यूडनल मतलब एक बार ऐसा कंप्रेशन होगा, फिर ऐसा रेयरफैक्शन होने लगेगा, फिर क्या होना शुरू हो जाएगा भाई, तो फिर से कंप्रेशन होना शुरू हो जाएगा, ये पास पास आने लगेंगी, फिर से क्या होगा तो फिर से ऐसा रेयरफैक्शन शुरू हो जाएगा। तो आप देखिए ये क्या हो रहा है, ये कंप्रेशन है, यहां से यहां तक में रेयरफैक्शन, फिर कंप्रेशन, फिर रेयरफैक्शन। इसी का इक्विवेलेंट डायग्राम जब मैं बनाता हूं तो मैं इस कंप्रेशन को इस तरीके से शो करता हूं, और ये रेयरफैक्शन को ऐसा, कंप्रेशन को फिर ऐसा, रेयरफैक्शन को ऐसा। तो जब इसी लॉन्गिट्यूडनल वेव को साइनोसॉइडल वेव में चेंज करके लिखते हैं, समझाते हैं, तो ये सभी देखिए टॉप क्रस्ट को, ये भी टॉप क्रस्ट को, और ये जो है ये हमारा रेरफैक्शन को बता रही है, यहां पर भी हमारे रेयरफैक्शन को, मतलब ये जो वैलीज हैं ये रेयरफैक्शन यानी विरलन को, जो टॉप्स हैं ये कंप्रेशन को मतलब संपीड़न को बता रही है। ठीक है भाई, तो जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया था उसका आंसर कंप्लीट है। बढ़ता हूं मैं जरा अपने अति लघु उत्तरीय के अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 पे। ये कह रहे हैं एक पूर्ण दोलन कब पूरा होता है, एक कंप्लीट रोटेशन कब खत्म होता है, एक कंप्लीट साइकिल कब बनती है। तो ऐसा समझे कि जहां से उसका दोलन स्टार्ट हुआ था वापस वहीं पर अगर आ जाता है तो एक कंप्लीट साइकिल बन जाती है, एक पूर्ण दोलन हो जाता है। जैसे घड़ी में जो पेंडुलम लगी होती है, इसके जरिए समझ लीजिए, यहां से ये लगी है पेंडुलम, ये चला इधर, वह मैक्सिमम यहां तक पहुंचा और यहां आने के बाद वापस यहीं पे आ गया, तो इसको कहते हैं कंप्लीट रोटेशन। गया, टकराया, या फिर ऐसा कहूं जाए और ये अपना दोलन कंप्लीट करता हुआ वो वापस आ जाए। तो जिस जगह से शुरू किया था उसी जगह पे अगर वापस आ जाता है तो इसी को कहते हैं हम एक कंप्लीट साइकिल, एक कंप्लीट दोलन। अगर वेव्स के फॉर्म में अगर मैं बनाना चाहूं तो इसको वेव के समय में इसी तरीके से बना सकते हैं, जैसे यहां पे आपको दिख रहा है, मैं ऐसा बनाता हूं क्योंकि अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दोनों हो जाए। ये हो गया भैया एक कंप्लीट साइकिल, क्योंकि अब इसके बाद जो मैं बनाऊंगा ये इसी बात का रिपीटेशन होगा। देखिए मैं अलग कलर से बना रहा हूं, ये दोनों कलर्स को अगर आप देखते हैं तो ये फर्स्ट में मिला था इसी का ये रिपीटेशन है। तो एक दोलन ये है, एक दोलन ये है, मतलब एक बार कंप्रेशन और रेयरफैक्शन हो जाए, फिर अगला जैसे ही कंप्रेशन होने वाला होगा उसके पहले की जो चीज है वो सब एक दोलन है। मतलब घनत्व के अधिकतम मान से न्यूनतम मान तक परिवर्तन में पुनः अधिकतम मान तक वापस आने को एक पूर्ण दोलन कहते हैं। यहां पे कंप्रेशन से रेयरफैक्शन हुआ, इसके बाद फिर से कंप्रेशन जैसे ही होने जाएगा, इसको हम कहते हैं कि भैया एक कंप्लीट, एक कंप्लीट साइकिल हो गई है, एक पूर्ण दोलन हो चुका है। ठीक है, तो ये है यहां से यहां तक का एक कंप्लीट दोलन। ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 12 पे। बारहवें क्वेश्चन में कह रहे हैं मनुष्यों में श्रव्यता का परिसर क्या है, मतलब जो ह्यूमन बॉडी है वो कितना मिनिमम और कितना मैक्सिमम सुन सकती है। इसी को परिसर मतलब रेंज की बात करें तो क्या है भाई इनका रेंज, तो इनका रेंज ये है कि मानव हमेशा ये मिनिमम जो सुन सकता है वो है हमारा 20 हर्ट्ज, ये न्यूनतम है, और अधिकतम सुन सकता है वो है 20,000 हर्ट्ज, या फिर इसी चीज को लिखते हैं ऐसा कि 20 hertz to 20 kilo hertz. Kilo मतलब कितना भाई, हजार, ठीक है ना। तो 20 से लेकर के 20,000 हर्ट्ज कहिए या 20 से लेकर के 20 किलो हर्ट्ज कह दीजिए, बात बराबर हो गई भाई। ये होता है हमारा श्रव्य परास, सुनने की जो रेंज होती है वो यही होती है भाई। ठीक, आगे बढ़ता हूं मैं जरा, तो देखते हैं इसके आंसर को वेरीफाई करके, बिल्कुल 20 से 20,000 हर्ट्ज तक। I hope कि आपने भी इसके आंसर बिल्कुल ही सही लगाए होंगे, क्योंकि भाई ये सब कुछ इतनी बार तो हमने रिपीट कर लिया था, इतनी बार हमने देख लिया था। अगर आप हमें पूरे तरीके से मतलब पूरी लेक्चर्स को फॉलो करते आ रहे हैं तो अब तक आपके लिए ये सब समस्याएं नहीं है, ये सब क्वेश्चंस नहीं है। देखते के साथ ही हमारे दिमाग में आंसर घूमना शुरू हो जाता है, क्योंकि बहुत बार, इतनी बार हमने इसको देख लिया है कि कोई समस्या होनी ही नहीं है। ठीक है ना। हमने इसको चैप्टर्स के अंदर भी पढ़ा, हमने इसको अपने एमसीक्यूज में भी देखा, कई प्रारूपों में देखा, लघु उत्तरीय में देखा, अति लघु उत्तरीय में देखा, हमने इसके बाद अपने एनसीईआरटी सॉल्यूशन में भी देखा। इसके बाद दोबारा से तिबारा से देखने के बाद भी अगर कहीं पर भी कुछ रह गया तो फिर से देख रहे हैं। तो मतलब आपको Magnet Brains Hindi के साथ में है तो घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं भाई। हम आपको अलग से कुछ भी याद नहीं करने को देंगे, हम आपको अलग से कुछ भी करने को नहीं बोलेंगे, क्योंकि आप अगर सिर्फ वीडियोस फॉलो करते आ रहे हैं आपकी प्रिपरेशन ऑलरेडी पूरी होती जा रही है और डिफरेंस तो आप खुद समझ रहे होंगे भाई। आइए लघु उत्तरीय प्रश्नों की बात कर लेते हैं। तो लघु उत्तरीय प्रश्न में हमारे पास क्वेश्चन नंबर 13 से ए और बी दो पार्ट में, तो अति लघु उत्तरीय ही हो गए वो, अल्टीमेटली दो क्वेश्चंस पूछ लिया गया, क्योंकि अभी जो एनसीईआरटी का जो सीबीएसई का बेसिकली पैटर्न रह रहा है वह ऐसा ही है भाई कि एक लेंदी क्वेश्चन पूछने के बजाय एक ऐसे क्वेश्चन का निर्माण करें जिसमें ज्यादा से ज्यादा कॉन्सेप्ट पूछा जा सके। तो 3 नंबर का एक प्रश्न पूछने के बजाय उसमें तीन एक एक नंबर के प्रश्न दे दिए। दीर्घोत्तरीय में 4 या 5 नंबर का है तो आपको घबराना नहीं है, वो 4 या 5 नंबर के जो है ना वो स्प्लिट अप हो जाते हैं, 3 नंबर का एक, 2 नंबर का एक, ऐसा कर लेते भाई। तो मतलब कुल मिला के आपसे कुछ लेंदी सा, कुछ अजीब सा सवाल नहीं पूछा जाता है आजकल, टू द पॉइंट. और वैसे भी साइंस है, यहां तो बिल्कुल नहीं घबराना, यहां तो बिल्कुल to the point, cut to cut बात की जाती है भाई। आइए बात करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन की, मतलब थर्टींथ के ए में, वायु, जल तथा स्टील में से किस माध्यम में ध्वनि की चाल सर्वाधिक होगी? ध्वनि तरंग की चाल या वेग को परिभाषित करें। मतलब पहले तो बताना है कि भाई एयर है, ठीक है, दूसरा लिक्विड है और तीसरा जो है वो एक सॉलिड है। तीनों में से सबसे ज्यादा ध्वनि की चाल होगी किसमें, और तरंग की चाल या वेग को परिभाषित करनी है। अगला जो क्वेश्चन पूछा है वहां पे कह रहे हैं कि जो फ्रीक्वेंसी की यूनिट होती है हर्ट्ज, उसके बारे में बात कीजिए कि भाई एक हर्ट्ज क्या है, ठीक है ना, जो फ्रीक्वेंसी होती है उसकी यूनिट है भाई हर्ट्ज, तो यहां पे यूनिटी की बात करनी है, एक हर्ट्ज की हमें करनी है बात, ठीक है भाई।
सबसे फर्स्ट तो ये डिस्कस कर लेते हैं कि जो ध्वनि संचरण होती है, मतलब ध्वनि का जो चलना होता है वो किस प्रकार से होता है भाई। तो ध्वनि संचरण के लिए हमेशा ही एक माध्यम की आवश्यकता होती है और माध्यम के कण अपनी जगह से गमन नहीं करते हैं कहीं पे, वो अपनी जगह पे ऐसे वाइब्रेट हो रहे होते हैं, कंपन कर रहे होते हैं और उनके कंपन के कारण इनकी ऊर्जा एक कण से दूसरे कण की तरफ, दूसरे से तीसरे कण की तरफ चलती हुई एक जगह से दूसरी जगह संचरित हो जाती है। अब क्या होना है भाई, तो अब सिंपली इसमें ये चीज होनी है कि ऐसा मीडियम जिसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो पास पास हो, जिसमें कण जो होंगे भाई पास पास होंगे, तो उनके बीच में एक दूसरे के लिए टकराव और उस टक्कर से जो उसका ध्वनि का जो संचरण होना है वो आसानी से हो सकता है। अगर जहां पर मॉलिक्यूल्स, जहां पर कण दूर दूर होंगे, माध्यम के कण दूर दूर होंगे, तो भैया एक कण को दूसरे कण को एनर्जी ट्रांसफर करने में दिक्कत आएगी, क्योंकि उसको चल के ऐसा जाना पड़ेगा, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए ये बहुत ही ज्यादा ऐसे करीब करीब है, हमने कोई वाइब्रेशन उत्पन्न किया, भाई ध्वनि क्या है, एक वाइब्रेशन, मैंने यहां पे एक वाइब्रेशन उत्पन्न किया, तो इस वाइब्रेशन के कारण ये जो कण है इससे टकरा के अपनी एनर्जी ट्रांसफर कर देगा, ये इससे, ये इससे, ये इससे, और ये एनर्जी यहां तक पहुंच गई। किंतु यही चीज अगर मान लीजिए माध्यम के कण ऐसे हो जाए, अब हमने एक ध्वनि यहां पे उत्पन्न की है, तो अब इस वाइब्रेशन से ये यहां तक जाके टकराएगा, फिर यहां तक जाके टकराएगा, फिर ये आगे टकराएगा, तब तो आएगी। तो इसमें समय लगेगा ना भाई, दो सक्सेसिव कोलिजन में, मतलब एक जाए दूसरे को टक्कर लगाए, इसके बीच में टाइम लगेगा ना। तो इस टाइम लगने के कारण यहां पर हमें ध्वनि संचरण जो है वो कम मिलेगी, क्योंकि जरूरी थोड़ी है कि हर पार्टिकल के पास मैं इतनी ऊर्जा मैं दे ही पाऊं कि भाई वो अगले तक पहुंच जाए। लेकिन जब ये बहुत ही ज्यादा करीब करीब थे तो इनमें बहुत ज्यादा चांस था कि ये टकरा जाएंगे अगले वाले से जाके, ध्वनि संचरित हो जाएगी। तो भाई इसके आधार पे, घनत्व के आधार पे बात करी जाए तो जिसका घनत्व ज्यादा होगा ध्वनि संचरण उसमें ज्यादा होगी, और जिसका घनत्व कम होगा ध्वनि संचरण कम होगी, ठीक है ना। क्योंकि माध्यम के ही कणों को तो इस्तेमाल में लाना है। अब माध्यम में ज्यादा कण है मतलब घनत्व ज्यादा है, ज्यादा घनत्व है तो मतलब स्टील में जो है वो ज्यादा तेजी से चलेगी, फिर जल में, फिर वायु में। कारण भाई क्योंकि जब हम बात करते हैं सॉलिड की तो सॉलिड में घनत्व ज्यादा होता है, ठोस की जब हम बात करते हैं तो ठोस में घनत्व क्या होगा भाई, ज्यादा। ठोस से कम किस में होता है भाई, तो ये होता है हमारा लिक्विड में, जो हमारा तरल होता है इसके अंदर। और सबसे कम किस में बात कर लेंगे भाई, गैस में। तो इसके आधार पे अगर यहां से मैं जमाऊं तो मुझे क्या मिल जाएगा भाई, तो मुझे मिलेगा क्या, स्टील, मतलब ठोस। ये जो स्टील दिख रही है ठोस है। अगर इसी तरीके से हम बात करते हैं अगला, अगला क्या है भाई? तो अगला है हमारे पास जल, लिक्विड जल। और गैस की बात करें तो गैस में कौन है भाई? ये है वायु। तो ये इस ऑर्डर में ही चलेंगे। खत्म हो गई बात। एक छोटी सी बात बस इतनी सी याद रखनी है कि भाई वो कॉलिजन होने के कारण एक दूसरे को अपनी एनर्जी ट्रांसफर होने के कारण चल रहा है। तो क्या मिला? स्टील में ध्वनि की चाल सर्वाधिक होगी, तरंग किसी बिंदु जैसे संपीड़न या विरलन द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी तरंग वेग कहलाती है। तरंग का जो वेग है वो क्या भाई, एकांक समय में कितनी बार वो संपीड़न और विरलन कर रही है। तो जब उनको दूर दूर रखा था तो संपीड़न विरलन होने में समय लगेगा, पास पास रखा है तो जल्दी संपीड़ित और विरलित हो जाएगी। इसका मतलब ये है कि स्टील जो है जिसका घनत्व ज्यादा है उसमें ध्वनि की चाल सबसे ज्यादा होगी। अब बात करते हैं भाई वन हर्ट्ज। तो वन हर्ट्ज का मतलब होता है एक चक्र पर सेकेंड, ठीक है ना। अगर हम बात करते हैं तो भाई आवृत्ति फ्रीक्वेंसी जो होती है वो होती है एक बटा में समय अंतराल। तो एक बटा में अगर समय अंतराल हमें देखना है तो मतलब क्या है भाई कि एक साइकिल कंप्लीट हो जाए, इसको सबको वन करना है तो एक साइकिल अपॉन में कितना, तो एक सेकेंड, इसी को कहते हैं हम एक हर्ट्ज। एक साइकिल अपॉन में एक सेकेंड, इसी को हम क्या कहते हैं भाई, इसी को हम कहते हैं हर्ट्ज, ठीक है। चलिए, तो I hope कि आपको थर्टींथ का भी एक आंसर मिल गया। हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ की तरफ। तो यहां पर है भाई, कुछ जंतु भूकंप से पहले परेशान हो जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जो भूकंप आने से पहले ही परेशान हो जाते हैं, अर्थात उनको पहले ही सूचना मिल जाती है भाई भूकंप की। अब कौन होता है भाई, तो भूकंप में हमको जब ज्ञात है, अभी हमने एक ऑब्जेक्टिव भी देखा था इसके बेसिस पे कि भूकंप जो होता है, ठीक है ना, भूकंप के समय एक अवश्रव्य ध्वनि निकलती है। क्या होगी? एक अवश्रव्य ध्वनि निकलती है। अवश्रव्य ध्वनि का तात्पर्य क्या है भाई, तो अवश्रव्य ध्वनि का मतलब यह है कि 20 हर्ट्ज से इससे कम की एक ध्वनि उत्सर्जित होती है। अब 20 हर्ट्ज से कम की एक ध्वनि उत्सर्जित हो रही है और कोई ऐसा जानवर हो जो पहले ही सुन ले तो भाई वो तो परेशान होगा ही ना। जैसे कौन भाई, जैसे मान लीजिए हाथी की बात कर लेते हैं, वो सुन लेता है, बहुत कम वेरिएशन, कम sound को भी सुन सकता है भाई। राइनोसोरस, गेंडे की बात करें वो भी सुन लेता है भाई। तो ये सब पहले से ही परेशान हो जाते हैं क्योंकि उनको एहसास हो जाता है कि भैया भूकंप आने वाला है, कुछ गड़बड़ होने वाला है, ठीक है। तो इसका कारण क्या है भाई, इसका कारण सिंपली यही है कि भूकंप के मुख्य प्रघाती तरंगों से पहले निम्न आवृत्ति की अवश्रव्य ध्वनि उत्पन्न करते हैं।
क्या होता है भाई, एक लोअर फ्रीक्वेंसी की वहां से sound बीम मतलब sound रिलीज होती है, और जो sound रिलीज होती है लोअर फ्रीक्वेंसी की वो कुछ जानवर सुन सकते हैं, जो संभवतः जंतुओं को सावधान कर देती है, क्योंकि वे ऐसे अवश्रव्य ध्वनि को सुन पाते हैं। इसलिए कुत्ते, चमगादड़ आदि जीव जंतु इधर उधर गति करने लगते हैं। चमगादड़ वैसे तो भाई जनरली परा ध्वनि का प्रयोग करता है अपने लिए, लेकिन उनको ये वेरिएशन का एहसास हो जाता है, इसलिए ये लोग क्या करते हैं भाई, गति करना शुरू कर देते हैं। जैसे आपने जनरली देखा होगा कि बारिश आने से पहले बहुत सारे ऐसे बर्ड्स, बहुत सारे ऐसी चिड़िया होती है जो क्या होती है भाई, वो उड़ना शुरू कर देते हैं, वो अपने घोंसले की तरफ जाना शुरू कर देते हैं। बहुत तेज आंधी आने वाली होती है तब भी ऐसा होता है, क्योंकि उनको इन वाइब्रेशंस का पता चल जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम जरा क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ पे। यहां पर है भाई, यदि प्रतिध्वनि छह सेकंड के बाद सुनाई देती है तो स्रोत से परावर्तक पृष्ठ की दूरी क्या होगी। यहां पे ऐसा कह रहे हैं कि एक प्रतिध्वनि है, तो यहां पे एक स्रोत है, इस स्रोत से ये ध्वनि ऐसा चल करके जाएगी, रिफ्लेक्ट होने के बाद वापस चल करके आएगी। तो मतलब इस ध्वनि को जाने में सपोज डी डिस्टेंस तय किया, वापस भी डी डिस्टेंस आएगी। भैया डी डिस्टेंस की दूरी तय करके गया, डी वापस भी आए ना, ठीक है ना। तो मतलब डी जो है वो कितना है भाई, ये जाकर के वापस आना है, ठीक है। तो पृष्ठ की दूरी क्या होगी, तो एक दो बातें समझे भाई, ध्वनि की जो चाल होती है वो 342 मीटर पर सेकंड या कई जगह पे आपको 340 मीटर पर सेकंड भी देगी। यहां पर चूंकि गिवन है तो इसलिए हमने 342 ही यूज करना है, 340 भी, कहीं पे 344 भी। वायु में ध्वनि संचरण जो होता है वो 340 मीटर पर सेकंड होता है भाई, ठीक है। कुछ जगहों पे मैं बोल रहा हूं कि वेरिएशन होता है 42 भी और कुछ जगह पे 44 भी, क्योंकि टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली इसका वेरिएशन आता रहता है, इसलिए एक एवरेज वैल्यू लेकर के चलते हैं। खैर यहां 342 गिवन है, 6 सेकंड का टाइम दिया हुआ है, तो आप क्या समझे कि पराध्वनि 6 सेकंड के बाद सुनाई देती है, मतलब इस जगह पे sound आई, टकरा करके वापस आई, इसके बीच में जो डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है वो जाने और आने दोनों का ही डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है भाई। तो क्या करें, तो मुझे निकालना होगा यहां पर जो डिस्टेंस मिलेगा वो अल्टीमेटली मिलेगा ट्वाइस ऑफ डी, डी जाने का और डी आने का। और टाइम कितना लगा भाई जाकर के आने में उसको, तो उसको लगा छह सेकंड, ठीक है ना। तो हमें ऐसा पता है कि वेग बराबर होता है विस्थापन बटा में समय। तो विस्थापन बटा में समय अगर लिखूं तो मैं यहां पे क्या करूंगा भाई, तो मुझे यहां पे चाहिए विस्थापन, तो विस्थापन के लिए क्या लिखेंगे, तो विस्थापन बराबर वेग गुणे समय। तो यहां पर टू डी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा भाई, यहां पर टू डी इक्वल्स टू भी सेम हो गया वेग गुणे समय। 342 और समय कितना है भाई, 6 सेकेंड। तो d equals to 342 गुणे 6 बटा में ये आ जाएगा 2। 2 से इसको अगर मैं काट देता हूं, ठीक है, तो ये 2 से एक बार में कट गया, कितना बचेगा भाई 14, 7 बार में, और फिर 2 आएगा 1, 131 से 2 बार में काटेंगे तो ये आता है 342। 6 से गुणा कीजिए तो 6 कम 6, 7 से 6 बार में 42 4, और 6 कम 6 और 4 10, मतलब कितना मिला भाई 1026 मीटर, ठीक है ना। ये 1026 मीटर की टोटल जो है ये दूरी हमको यहां पर प्राप्त हुई है, ठीक है भाई। टोटल दूरी कितनी है, टोटल दूरी है 1026 मीटर की, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाया जाए जरा अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला जो क्वेश्चन कह रहा है भैया हमारा क्वेश्चन नंबर 16, ये कह रहे हैं ध्वनि का अनुरणन क्या है, रिवाइब्रेशन। अनुरणन मतलब रिवाइब्रेशन, ठीक है, इसका क्या कारण है। बी क्वेश्चन भाई, किन्हीं दो व्यवस्थाओं का उल्लेख कीजिए जो किसी बड़े हॉल में अत्यधिक अनुरणन को नियंत्रित करने में सहायक हो। मतलब ज्यादा रिवाइब्रेशन हो रही है तो उसको कम करना भी भाई जरूरी होता है, उसके लिए बड़े हॉल्स में क्या प्रयोग में लाते हैं। और तीसरा है कि दो जीवों के नाम लिखिए जो पराध्वनि तरंगों का उत्सर्जन एवं संसूचन करते हैं। कोई ऐसे दो जीव चाहिए भाई जो पराध्वनि यूटिलाइज करते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले अनुरणन की बात करते हैं। अनुरणन का मतलब समझाया मैंने भाई रिवाइब्रेशन। रिवाइब्रेशन का मतलब क्या कि जैसे एक बड़ा सा हॉल हो, वहां पे हम कुछ बोलते हैं तो थोड़ी देर तक वहां पे आवाज गूंजती रहती है। आवाज के इस प्रकार से गूंजने को ही हम कहते हैं भाई अनुरणन। क्या होता है, बड़ा सा हॉल है तो जब हमने कुछ कहा, सी ऐसा एक हॉल हो गया, अब यहां से खड़े होकर के हमने कुछ कहा तो sound ऐसा चल करके इधर से टकराएगी, फिर इधर से भी चल के ऐसा टकराएगी, फिर इधर से भी, नीचे से भी टकरा रही होगी, इधर से भी टकरा रही होगी, यहां से भी टकरा के आ रही होगी, यहां से भी टकरा, मतलब sound क्या है, हर जगह से जा जाके टकरा रही होगी। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये टकराव यहां जाने के बाद फिर से टकरा के यहां आ गई, यहां से टकराने के बाद फिर से इधर पहुंच गई, मतलब एक ही ध्वनि बार बार दीवारों पर टकरा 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 करके क्या हो रही है भाई, रिफ्लेक्ट हो रही है, परावर्तित हो रही है। और इसकी इंटेंसिटी अगर ज्यादा होगी तो ये परिवर्तन ज्यादा होगा। कुछ इस प्रकार मैं अगर एक ध्वनि सिर्फ बना करके आपको रिवाइब्रेशन सिखाऊं तो ये यहां से जाने के बाद यहां टकराई, यहां से फिर इधर टकरा गई, यहां से इधर टकराई, फिर इधर आ गई, ठीक है, फिर यहां से इधर चली गई, फिर इधर चली गई। ये एक ही ध्वनि है, कई बार टकरा रही है। तो मैं तो एक ही प्रोजेक्शंस बना रहा हूं, और भी बना सकते हैं।
अब इन सबसे क्या होता है भाई, तो एक शोर जैसा हमको सुनाई पड़ता है, एक बार बार रिपीट हो रही होती चीजें, गूंज रही होती है चीजें, उसको ही कहते हैं हम अनुरणन, ठीक है ना। इसका कारण क्या है भाई, तो इसका कारण है मल्टीपल रिफ्लेक्शन। बार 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 इसका परिवर्तन, सॉरी परावर्तन होना ही इसका मेन कारण है, ठीक है। अब क्या करें, इससे कैसे बचा जाए, तो इससे बचने के लिए काम किया जा सकता है कि इसकी जो दीवारें हैं, इन दीवारों के ऊपर, जैसे आपने देखा होगा अगर सिनेप्लेक्सेस या फिर थिएटर्स में इस तरीके से इनकी दीवारों पर चारों तरफ से एक ऐसी परत लगा दी जाती है, किसी मोटे गत्ते की हो सकती है या फिर कोई मोटा कपड़ा लाइक कंबल एंड ऑल टाइप की जो चीजें आती है वैसा मोटा सा, ठीक है, या फिर वहां पे भाई थर्मोकोल की सीट्स देखी होगी, उन सीट्स के ऊपर कपड़ा लगा के उन थर्मोकोल की सीट में बहुत सारा छेद कर देते हैं, जिसके कारण क्या हो भाई कि ये ध्वनि जाए तो सही इसके पास, लेकिन रिफ्लेक्ट बैक ना हो पाए। मतलब इनके दीवारों पे अवशोषक लगा दिए जाते हैं जो ध्वनि को आने तो देते हैं लेकिन अपने अंदर आने के बाद परावर्तित नहीं करते, अवशोषित कर लेते, मतलब जो ऊर्जा आई वो उन्हीं के अंदर रह गई। अगर इस तरीके से इन ऊर्जाओं का अवशोषण हो जाएगा, मतलब कि वहां से रीवाइब्रेशंस नहीं होंगे, तो वहां पे इस तरीके की शोर जैसी चीजें या जो हम कह रहे थे कि भाई अनुरणन जिसकी बात कर रहे हैं, ये सब सुनाई नहीं पड़ेगी। मतलब आप सिर्फ और सिर्फ इतना ही देखिए, ध्वनि जो आ रही है उसको तो कम कर नहीं सकते, नहीं तो सुनाई नहीं देगा। तो भैया ध्वनि जो आ रही है उसको क्या किया जाए, तो रिवाइब्रेट होने से बचाने के लिए आप ऐसी चीजें इस्तेमाल में लाइए कि वो उन ध्वनि को क्या कर ले, अवशोषित कर ले, सोख ले। अब उसने ध्वनि को सोख लिया तो भैया रिफ्लेक्ट हो ही नहीं रहा, रिफ्लेक्ट हो ही नहीं रहा, तो इसका मतलब अब आपको अनुरणन नहीं सुनाई देगा, ठीक है। और जैसे पराध्वनि की बात करें तो भैया ऐसे जीव हैं भाई चमगादड़, ठीक है। आइए जरा समझते हैं इन सबको। तो सबसे फर्स्ट की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पे कहना है भाई किसी बड़े हॉल में, ठीक है ना, किसी बड़े हॉल या सभागार में उत्पन्न होने वाली ध्वनि जो दीवारों और छत से बारंबार परावर्तन के कारण काफी समय तक बनी रहती है, यह बारंबार परावर्तन जिसके कारण ध्वनि का स्थायित्व होता है, इसी को अनुरणन कहते हैं, यही अनुरणन कहलाता है। आपने बोला दीवारों से टकरा करके आया, छत से टकरा के आया, फर्श से टकरा के आया, तो भाई इसलिए जब कभी बनाई जाती है इस तरीके की चीजें तो हर जगह से ऐसा बनाया जाता है कि ध्वनि जाकर के वहीं पे अवशोषित हो जाए, रिफ्लेक्ट बैक ना हो। ठीक है भाई, आगे बढ़ा जाए अगर अपने बी क्वेश्चन पे, तो बी का आंसर बी का आंसर भाई अनुरणन को नियंत्रित करने के लिए दो उपाय। तो पहला दिवाई क्या भाई कि संपीड़ित फाइबर बोर्ड या खुरदुरे प्लास्टर और पर्दे से ढक के, इन्हीं की तो बात करी। खुरदुरा भी अगर कर देते सतह को तो वो भी प्रॉपर रिफ्लेक्ट नहीं कर पाता। अगर आपने फाइबर बोर्ड को संपीड़ित करके कंप्रेस करके लगाया तो उससे भी काम हो जाता है। या फिर भाई जो भी चेयर्स जैसे लगी हो, जैसे क्या होता है हॉल्स में चेयर्स लगी हैं, बिना चेयर के है तब तो भैया बहुत ज्यादा रिफ्लेक्शन मिलता है। हॉल में चेयर्स जो लगी है उसके ऊपर मोटे गद्दे लगा दिए जाते हैं। अब मोटा गद्दा लगाने से क्या हुआ, तो कुर्सियों पर भारी गद्देदार सीट लगाकर जो कि ध्वनि अवशोषक होते हैं। अब गद्दा सीट लगाया तो क्या होगा भाई, वो ध्वनि को अवशोषित कर लेंगे, ठीक है ना। फोम जैसी जो चीजें होती है उसके अंदर से रिफ्लेक्ट बैक नहीं हो पाता ना भाई, जो एनर्जी उसके अंदर जाती है वो उसके अंदर अवशोषित हो जाती है। चलिए, डॉल्फिन और चमगादड़ ये दो ऐसे जीव हैं जो कि हमारे भाई पराध्वनि का उपयोग करते हैं, इससे वो सिग्नल्स भेजते हैं, इस सिग्नल को प्राप्त करते हैं। जैसे चमगादड़ की मैं बात करूं तो भाई मैं एक चमगादड़ बनाता हूं, ठीक है, कुछ इस प्रकार से भाई हमारा तो भैया यही है चमगादड़। अब इसने क्या किया, तो इसने भैया यहां से एक पराध्वनि यहां से जनरेट करी। कुछ अजीब सा चमगादड़ है यार भाई, पर ठीक है यही है चमगादड़, क्या करें भाई, हो जाती है विसंगतियां कहीं पर भी। तो इसको भी होगी, कुपोषित है थोड़ा सा। खैर इसने क्या किया भाई, अब कुपोषित है तो शिकार की तलाश में है। शिकार की तलाश में ये क्या करता है भाई, तो ये करता है एक पराध्वनि उत्पन्न। पराध्वनि का मतलब क्या है भाई, तो ये है बीस हजार हर्ट्ज से ज्यादा की ध्वनि हम सुन नहीं पाते। अब ये क्या होता है, ये एक ध्वनि गई, अब यहां पे मान लीजिए कोई दूसरा इंसेक्ट है, कोई कीड़ा, तो भैया कीड़ा भी हमारा कुपोषित ही है क्या? हाँ चलो ये भी कुपोषित है। ये क्या हो गया, ये यहां गया, अब ये क्या करेगा, तो इससे ये टकराएगा और टकराने के बाद ये ध्वनि वापस आएगी इसके पास। तो चमगादड़ भैया इसने आपकी साइंस पढ़ी नहीं थी लेकिन इसको इस्तेमाल जरूर करता है। यहां से यहां तक जाने में उसने पता किया कि भैया ये रहा डी डिस्टेंस, और इसके साथ ही साथ ये इस वेव को जाने और आने में लगा हुआ समय कैलकुलेट करता है। चूंकि इस तरंग का वेग उसको पता है, उसी ने इस तरंग को भेजा है, तो तरंग का वेग पता है, समय पता है। तो हमने अभी देखा था दूरी अगर निकालनी है, विस्थापन अगर निकालना है तो कैसे निकालते हैं भाई, तो ये हो जाता है हमारा तरंग वेग इनटू समय। भाई उसने क्या किया, एक वेव भेजा, फिर वो वेव टकरा करके कहीं से अगर लौट रही है तो मतलब सामने कोई शिकार है, और नहीं लौट रही है मतलब सामने पूरा खाली है, वो उड़ रहा होता है, ठीक है ना। तो वो सामने उसने एक वेव भेजा, वहां पे अगर कोई शिकार होगा तो उससे टकरा करके लौटेगी। अच्छा, उससे बहुत कुछ पता कर लेता भाई, ये तो सिर्फ इतनी सी बात मैं लिख रहा हूं, वो ये भी पता कर लेता है क्या शिकार हमारी तरफ आ रहा है, शिकार उससे दूर जा रहा है, शिकार लेफ्ट में जा रहा है, राइट में जा रहा है, और ये मल्टीपल वेव भेजता है।
ये तुरंत ही एक वेव यहां पे भेज देगा, तो यहां से ये वेव पास हो गई, मतलब इधर में नहीं है कुछ। एक वेव तुरंत ही यहां से भेज के देखेगा तो इधर भी पता चला कुछ भी नहीं है, मतलब वो तुरंत ही उस इंसेक्ट के डायरेक्शन का तो पता लगा ही रहा है, उसके बाउंड्री का भी पता लगा लेता है कितना बड़ा इंसेक्ट है। अब पता चला कि भैया वो कीड़ा ढूंढ रहा है और सामने कोई बड़ी सी पंछी हो तो उसी को खत्म कर दे, तो इसलिए भाई उसको यह भी पता करना जरूरी होता है। तो वो मल्टीपल वेव्स छोड़ता है जहां से रिफ्लेक्शंस को प्राप्त करता है और इस तरीके से अपने शिकार को ढूंढ पाता है। सिमिलरली डॉल्फिन भी, वो भी इसी तरीके के वेव को जनरेट करती है और उस जनरेटेड वेव के वापस जब वो वेव चल करके आती है तो उस समय ये डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं। खैर इस संबंध में दूरी जो है वो दो बार निकलती है तो अपॉन में टू लगा देते हैं तो एग्जैक्टली हमारे डिस्टेंस का फॉर्मूला बन जाता है, क्योंकि ये वेव गया और वापस आया, मतलब दो बार दूरी तय हुई ना, जाने में और वापस आने में, ठीक है ना। इसलिए इसको दी जो दूरी है उसको टू डी कहते हैं। उसको अगर डिस्टेंस सिर्फ निकालो तो टू से डिवाइड कर दीजिए, सिंपली निकल जाता है। अच्छा, इसी का प्रयोग हमने बाद में किया जिसको हम कहते हैं क्या भाई, सोनार। ये हम भी इस्तेमाल में लाते हैं जिसको सोनार कहते हैं। क्या? Sound navigation and ranging, S O for sound, N for navigation and ranging. इससे क्या होता है भाई, तो सेम काम हम भी करते हैं भाई, जो हमारे सबमरीन्स हैं या फिर हमारी जो शिप होती हैं उन शिप के नीचे की गहराई पता करने में, या फिर अगर उसके रास्ते में कोई डॉल्फिन आ रही है या फिर कोई ऐसी जीव आ रहा है लाइक वेल, है ना, डॉल्फिन तो चलो खैर चल भी जाएगा, वेल आ रही है भैया उसके रास्ते में कोई ऐसा बड़ा जीव आ रहा है तो नुकसान हो सकता है, उसका पता करने में हम भी यही काम करते हैं भाई सोनार के जरिए। सोनार से एक वेव रेडिएट की जाती है, सामने वो जाएगा, टकराएगा और लौट आएगा। सिर्फ और सिर्फ इसी में नहीं, इसके साथ साथ हम इसका भी पता कर सकते हैं सोनार के जरिए कि अगर सी बेड्स में, मतलब समुद्र तल के नीचे कोई आ, खोज करने वाले लोग, जैसे मान लीजिए उसके अंदर कोई मटेरियल अवेलेबल है, कोई डूबी हुई चीज है या कुछ भी पता करना हो, या कोई जीवित पदार्थ है उसके अंदर, इन सभी चीजों का पता करने के लिए आपने वेव भेजा, वो वेव रिफ्लेक्ट बैक होगी, उसके रिफ्लेक्शन की क्वालिटी से पता चल जाता है कि नीचे मटेरियल मतलब मेटल्स है, नॉन मेटल्स है, बर्फ का टुकड़ा है कि कोई जीवित जंतु है। आप सभी चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन लगा पाते हैं इससे, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर हमें मिल गया। हम जरा बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 17 पे, और यहां पे कह रहे हैं कि यदि वायु का तापमान 25 डिग्री सेल्सियस हो और ध्वनि का चाल इस ताप पर 344 मीटर पर सेकेंड हो, जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले कहा कि ध्वनि की जो चाल होती है ये वेरिएट होती है, 340 भी मिलेगा, 342 भी और 344 भी। रीजन बिहाइंड कि जनरली जो ये टेम्परेचर होता है ये इसमें वेरिएशन लाता है। यहाँ पे टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस दिया इसलिए 344 मीटर लिख रहे हैं। तो प्रतिध्वनि सुनने के लिए किसी ध्वनि स्रोत से परावर्तक पृष्ठ के बीच की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? मतलब जो प्रतिध्वनि होती है, जैसे हमने बोला वो एक दीवार से जाके टकराए और टकराने के बाद दोबारा हमारे कानों तक अगर आती है तो हम इसी को कहते हैं भाई प्रतिध्वनि। लेकिन हमारे दिमाग पे सुनी हुई ध्वनि की जो इंपैक्ट है वो वन अपॉइंट टेन सेकेंड तक बनी रहती है, है ना, पॉइंट वन सेकेंड तक बनी रहती है। अब मेरे दिमाग पे पॉइंट वन सेकेंड से पहले ही वो ध्वनि सुनाई दे देगी तो मुझे प्रतिध्वनि नहीं समझ में आएगी। प्रतिध्वनि रिपीटेशन मतलब क्या, पॉइंट वन सेकेंड तक में जो बना है वही चीज पॉइंट वन सेकेंड के जस्ट बाद फिर से सुनाई पड़ जाए तो लगेगा ना कि भैया रिपीट हो रही, ठीक है। उसके पहले आएगा तो नहीं, उसके बाद, मतलब पॉइंट वन सेकेंड से ज्यादा का टाइम लगेगा अगर, तो उसके लिए दूरी कैलकुलेट करनी है। तो देखिए स्पीड हमारे पास है, क्या है भाई हमारे पास यहां पर क्या है, स्पीड है हमारे पास। ये भी पता चल गया कि टाइम कितना लगाना है, तो पॉइंट वन सेकेंड से ज्यादा लगाना है, ठीक है। तो दूरी का पता तो चल ही जाना है। क्या होता है भाई, देखिए स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए मूल ध्वनि तथा परावर्ती ध्वनि के बीच कम से कम पॉइंट वन सेकेंड का समय अंतराल अवश्य होना चाहिए, क्योंकि हमारे मस्तिष्क में ध्वनि की जो संवेदना है वो पॉइंट वन सेकेंड तक बनी रहती है। तो भाई यहां पर हमारे पास में टाइम पता है, जब हमको वेग पता है तो क्या दूरी नहीं निकलेगी? भाई बिल्कुल निकलेगी। हमें जब पता है वेग बराबर क्या होता है भाई, तो ये होता है हमारा विस्थापन बटा में समय। तो चलिए ना इसी का प्रयोग करा जाए। तो यहां से मैं अगर लिखता हूं विस्थापन बराबर, तो क्या हो जाएगा भाई, तरंग का वेग। इसको वेग ना लिखते हुए मैं कंप्लीटली लिख लेता हूं, मैं लिख लेता हूं इसको तरंगीय वेग इनटू समय। अब भाई कहेंगे ये दोनों कहाँ हैं, तो भाई अभी तो मैंने आपको समझाया कि दोनों चीजें हमको हैं। तरंगीय वेग यहां पर गिवन है 344 मीटर पर सेकेंड एंड जो समय है, देखिए मैं तो इसी समय पे कैलकुलेट कर ले रहा हूं, कितने पे, 0.1 सेकेंड पे। अब मैं ये कह दूंगा कि भाई इससे ज्यादा ही होनी चाहिए, या यूं कहूं न्यूनतम इतना तो होना ही चाहिए। आइए रखिए जरा, तो मैं अगर निकालता हूं विस्थापन तो ये अल्टीमेटली क्या निकलेगा भाई, टू डी। टू डी क्यों? क्योंकि ध्वनि को चल करके जाना है और वापस चल करके आना है, तो जाने में भाई ये डी डिस्टेंस और इसके वापस आने में भी डी डिस्टेंस, तो डी जाने का और डी आने का कितना हो जाएगा, कुल दूरी, कुल दूरी टू डी। भाई मुझे पराध्वनि, सॉरी मुझे यहां पे परावर्ती ध्वनि सुननी है ना, वो जाएगा और फिर वापस आएगा, तो टू डी तरंगीय वेग तीन सौ चौवालीस इंटू जीरो पॉइंट वन, तो डी बराबर भाई तो तीन सौ चौवालीस इंटू जीरो पॉइंट वन अपॉन में आ जाएगा ये टू। अब अगर इसको चाहें तो आप कैंसिल कीजिए, कितना, तो सत्रह से दो बार में चौंतीस और चार मतलब एक सौ बहत्तर, अर्थात 17.2 मीटर। कितना आ गया भाई, सत्रह दशमलव दो मीटर तो न्यूनतम होना ही चाहिए, ठीक है। तो पराध्वनि सुनने की न्यूनतम दूरी न्यूनतम दूरी, सॉरी पराध्वनि नहीं भाई, प्रतिध्वनि है ना, प्रतिध्वनि मतलब एको की बात कर रहे हैं, वापस रिपीटेशन जो सुनते हैं उसकी बात कर रहे हैं। न्यूनतम दूरी भाई 17.2 मीटर, 17.2 मीटर की दूरी पर वो दीवार होनी चाहिए जहां पर जाए ये टकराए और वापस आए, तो ये है 17.2 मीटर की ये दूरी। और यहां पर है हमारा भैया वो स्पीकर जहां से ये ध्वनि उत्पन्न हुई थी, यहां से ध्वनि उत्पन्न हुई है, ठीक। तो I hope कि ये सेवनटीन्थ का भी आंसर आपको समझ में आया है। एंड आपने जो किया है वो भी डिट्टो सेम किया हुआ है भाई, क्योंकि अलग आंसर हो ही नहीं सकता, है ना। तो आगे बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। यहां पे बात कर रहे हैं भाई कि किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति 2 किलो हर्ट्ज है और उसकी तरंग दैर्ध्य 35 सेंटीमीटर है, या 1.5 किलोमीटर दूरी चलने में कितना समय लेगी। यहां पर अगर हम बात करते हैं तो यहां पर देखिए भाई कुछ कुछ चीजें हैं। 2 किलो हर्ट्ज की उसकी क्या है, तो 2 किलो हर्ट्ज की उसकी हो गई क्या तरंग दैर्ध्य। यहां पर सॉरी 2 किलो हर्ट्ज की आवृत्ति और तरंग दैर्ध्य 35 सेंटीमीटर और यह 1.5 किलोमीटर दूरी तय करनी है इसको। तो यहाँ पे यूनिट्स का थोड़ा सा कन्वर्जन है, यहाँ पे 1.5 किलोमीटर है, सेंटीमीटर है, वो किलो हर्ट्ज में, तो इसलिए इसमें कन्वर्जन आएगा। खैर आगे बढ़ते जरा क्वेश्चन को। यदि दिए गए ग्राफ के किसी तार में उत्पन्न तरंग की आवृत्ति 100 हर्ट्ज को दर्शाता हो तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए, आयाम, तरंग दैर्ध्य, वेग और तरंग की प्रकृति। ये रहा वो वेव, इसके लिए हमको निकालना है इसमें कितना है आयाम, एम्पलीट्यूड, इसके अंदर निकालनी इसकी तरंग दैर्ध्य कितनी है, वेग निकालनी है मतलब किस चाल से चल के जा रहा, और इस तरंग की प्रकृति कैसी है। तो चलिए भाई शुरू करते हैं हम जरा ए से, अपने पहले आंसर से स्टार्ट करें। तो अपने पहले आंसर के लिए हमको जो गिवन डेटा है सबसे पहले हम उसको लिखते हैं एंड इसको सॉल्व करते हैं। तो गिवन डेटा लिखना शुरू करें। क्या है यहाँ पे 2 किलो हर्ट्ज, ठीक है। अब किलो हर्ट्ज में गिवन है, इसका मतलब है ये आवृत्ति है। आवृत्ति मतलब क्या भाई, न्यू से डिनोट करते हैं ना इसको, ठीक है, आवृत्ति। पहले मैं ए वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर लेता हूं, फिर मैं आऊंगा इनके आंसर्स की बात करूंगा। आवृत्ति मेरी कितनी गिवन है भाई, तो ये गिवन है 2 किलो हर्ट्ज, ठीक है। मतलब इसका क्या होता है, ये कितना है भाई, तो 2000 हर्ट्ज, क्योंकि किलो हर्ट्ज में तुम किसी फॉर्मूले में यूज कर नहीं सकेंगे। नाउ तरंग दैर्ध्य जो गिवन है, ठीक है, इसको लैम्डा से डिनोट करते हैं। इसकी कितनी वैल्यू है भाई, तो तरंग दैर्ध्य की वैल्यू आप देखेंगे तो 35 सेंटीमीटर है। अब गिवन तो सेंटीमीटर में है, लेकिन हमको चाहिए होता है मीटर स्टैंडर्ड यूनिट है, तो कितना हो जाएगा 35 बटा में 100 मीटर। ऐसे ही छोड़ता हूं मैं, क्योंकि ये डिवाइड होकर के कटने वाला है, तो इसलिए इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। आगे बढ़ता हूं मैं, आगे कह रहे हैं कि 1.5 किलोमीटर दूरी चलने में कितना समय लगेगा। मतलब क्या है भाई कि इसको जो दूरी तय करनी है, ठीक है ना, दूरी वो इसको तय करनी है भाई 1.5 किलोमीटर की। अर्थात इसको भी कन्वर्ट कर दूं तो ये है 1500 मीटर, भाई 100 से गुणा है ना, सॉरी 1000 से गुणा, 1000 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा भाई 1500 मीटर, क्योंकि किलोमीटर से मीटर में जा रहे हैं। तो मुझसे मांगा जा रहा है कि भाई इसमें जाने में टाइम कितना लगेगा। तो सर्वप्रथम तो मुझे इसके लिए कैलकुलेट करना होगा कि भाई इसकी वेग क्या है, चाल क्या है। चाल पता होगी तो दूरी यहां पर गिवन है, टाइम निकल जाएगा भाई, ठीक है ना। तो सबसे पहले मुझे चाल ज्ञात करनी है। चाल ज्ञात करने के लिए अगर हम देखें तो हमारे पास जो फॉर्मूला होता है वेग बराबर, थोड़ा सा मैं इसको डेराइव करके ले आता हूं, आपने अगर डायरेक्ट किया होगा तो बहुत अच्छी बात है। वेग बराबर क्या होता है भाई, तो वेग बराबर होता है हमारा विस्थापन बटा समय, किंतु एक बटा समय, एक बटा समय इसको हम कहते हैं क्या भाई, आवृत्ति। तो यहां पे जब हम यूज करेंगे तो वेग बराबर क्या हो जाएगा भाई, विस्थापन बटा समय, ठीक है। तो वेग बराबर क्या लिख लूंगा मैं, मैं लिख सकता हूं क्या, विस्थापन गुणे आवृत्ति, ठीक है। विस्थापन गुणे क्या हो गया भाई, ये आवृत्ति। अब विस्थापन जो है, जो दूरी है, इसको v से डिनोट करते हैं। विस्थापन जो दूरी है इसको किससे भाई, तो लेंथ, तरंग दैर्ध्य जो है, जो वेव लेंथ है उससे, तो ये हो जाता है लैम्डा, और आवृत्ति को लिखते हैं न्यू। तो v कितना आ गया भाई, न्यू लैम्डा। चलिए यहां पे वैल्यू रखिए, लैम्डा की वैल्यू है पैंतीस बटा सौ और न्यू की जो वैल्यू है, जो आवृत्ति है, फ्रीक्वेंसी है, वो दो हजार। काटिए भाई दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, तो वेग कितना मिल गया, तो मुझे यहां पर मिल चुका है वेग, वेग का जो मान मिल चुका है पैंतीस दूना सत्तर, सात हजार है ना, कितना, सॉरी सात सौ, पैंतीस दूना सत्तर और एक जीरो पहले से वेट करें, ये बीस है, है ना, दो जीरो कट चुके हैं, सात सौ क्या हो गया भाई, ये हो गया मीटर पर सेकंड। अब चूंकि मुझे यहां पर टाइम निकालना है एट द फाइनल कैलकुलेशन के लिए, तो 1500 मीटर और टाइम कितना है भाई ये कैलकुलेट करना है। तो देखिए हमको फाइनल रिजल्ट के लिए समय बराबर क्या हो जाएगा भाई, अगर हम समय बराबर लिखें, ठीक है ना, तो हमें इस तरीके से कैलकुलेट करके ले लिया जाए कि अगर हम लिखे थे वेग बराबर विस्थापन बटा समय, मैं उसी चीज को लिख रहा हूं दूरी बटा में समय, तो भाई समय बराबर क्या लिखूंगा, समय बराबर मैं लिखूंगा दूरी बटा में वेग।
ठीक है, जानबूझ के मैं कंप्लीट फॉर्मूले लिख रहा हूं आपको ताकि बार बार रिपीट हो एंड आपको याद हो जाए भाई, भूलने का कोई सवाल पैदा ना हो। क्या करूं मैं यहां पे, दूरी कितनी है 1500 मीटर, ये निकाल चुके 1500 मीटर, और वेग कितना भाई, तो 700 मीटर पर सेकंड। काटेंगे अगर इससे, ठीक है, तो 700 से ये कितनी बार में कट जाएगा भाई, तो जीरो से जीरो पहले काट लीजिए, चलिए अलग अलग ही काटते हैं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, सात से अगर पंद्रह को काटते हैं तो कितने बार में कटेगा, तो सात दूनी चौदह, ठीक है ना, कितना हो जाएगा सात दूनी चौदह, मतलब ये हो गया दो दशमलव, ऊपर से उतरेगा कितना भाई, तो एक, ठीक है, जीरो लगाएंगे दस होगा, सात एकम सात, मतलब टाइम कितना मिला भाई, तो टू पॉइंट वन सेकेंड। कितना टाइम लगेगा यहां तक चलने में, टू पॉइंट वन सेकेंड, ठीक है, टू पॉइंट वन सेकेंड में ये डेढ़ किलोमीटर की दूरी को तय कर लेगा। ठीक, चलिए भाई, तो आप अपने आंसर को मैच कर लीजिए, चाहे तो स्क्रीनशॉट रख लीजिए, क्योंकि हमारे पास है इसका बी सेगमेंट, हम उसको भी सॉल्व करने जा रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं मैं अपने बी सेगमेंट पे। यहां पे कह रहे हैं कि दिए गए ग्राफ में ये ग्राफ दिया है, यहां पर इसकी आवृत्ति जो है वो हंड्रेड हर्ट्ज की है, मतलब हमको फ्रीक्वेंसी अलग से दी दी गई है यहां पे आवृत्ति, ठीक है, आवृत्ति जो हमको गिवन है वो हमको गिवन है भाई सौ हर्ट्ज। अब इसके अनुरूप हम कुछ कुछ बातें करेंगे। तो इस ग्राफ में देख करके आपको बताना है कि आयाम कितना है। तो आयाम क्या होता है भाई, एम्पलीट्यूड क्या होती है? एम्पलीट्यूड होती है मीन पोजीशन से मैक्सिमम जो डिस्प्लेसमेंट होती है, मैक्सिमम जो डेविएशन होता है, इसी को कहते हैं हम आयाम, इसी को कहते हैं हम एम्पलीट्यूड। तो अगर हम यहां पे बात करें, देखिए ये है इसका आयाम, यहां पे बात करेंगे ये है आयाम, यहां पे बात करें ये आयाम, तो यहां पे वैल्यू दी हुई है, कितनी दी हुई है भाई, ये ग्राफ में दिया है पांच सेंटीमीटर। तो आयाम कितना लिखूंगा, तो आयाम है मेरा पांच सेंटीमीटर। अगला कह रहा है तरंग दैर्ध्य। तो तरंग दैर्ध्य क्या होती है? तरंग दैर्ध्य जिसको भाई हम लैम्डा से डिनोट करते हैं, अभी जस्ट हमने समझा भी है। तो तरंग दैर्ध्य होता है दो सक्सेसिव, दो लगातार, दो क्रमागत हमारे श्रृंग या दो क्रमागत गर्त के बीच की दूरी, इसको कहते हैं हम लैम्डा। ये ऊपर देखिए दो श्रृंगों के बीच की दूरी दी हुई है, कितना, 20 सेंटीमीटर। कितना दिया हुआ भाई, 20 सेंटीमीटर। यानी यहां पर लैम्डा की वैल्यू कितनी है, 20 सेंटीमीटर, मतलब तरंग दैर्ध्य कितना भाई, 20 सेंटीमीटर। ठीक है, अब यहां पर एक और बात कर रहे हैं भाई वेग की, मतलब इसकी स्पीड कितनी होगी। तो वेग कैसे निकालेंगे, अभी फॉर्मुलेट करके ले आया था मैं, वेग बराबर, ठीक है ना, अगर आप वेलोसिटी निकालना चाहते हैं तो वेलोसिटी बराबर होता है भाई न्यू इंटू लैम्डा। ठीक है, वेग बराबर न्यू मतलब क्या, आवृत्ति इंटू तरंग दैर्ध्य।
तो यहां पर इन दोनों की वैल्यूज गिवन है। न्यू कितना है भाई, तो 100, 100 इंटू लैम्डा की वैल्यू अभी हमने निकाली, लैम्डा कितनी है भाई, 20 सेंटीमीटर, सामने रखी थी 20 सेंटीमीटर, अर्थात ये कितना हो गया भाई, ये हो गया 2000 मीटर पर सेकंड। कितना हो गया, 2000 मीटर पर सेकंड। ठीक है, तो वेग लिख लेता हूं मैं v 2000 मीटर पर सेकंड। और ये जो तरंग है ये कैसी तरंग है भाई, तो एक साइनोसॉइडल तरंग है। ये जो तरंग है, ठीक है, ये अनुदैर्ध्य तरंग है। कैसी तरंग हो गई, ये अनुदैर्ध्य तरंग है, अनुदैर्ध्य तरंग। खत्म बात। ठीक है, सारे आंसर्स मिल गए, ग्राफ देखना भी समझ में आ गया, बिना ग्राफ के भी जो क्वेश्चन थे वो भी सॉल्व करने आ चुके हैं। एंड I hope कि आपने जो आंसर्स कैलकुलेट किए होंगे बिल्कुल सेम कैलकुलेट किए हैं। ठीक है, तो भाई इसमें आप अपने आप को 3 नंबर दे सकते हैं। ठीक है, लघु उत्तरीय था, दो पार्ट में था, डेढ़ डेढ़ नंबर के दोनों थे, आप 3 मार्क्स अपने आप को दे सकते हैं। आगे बढ़ता हूं मैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जहां से शुरू होते हैं हमारे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस की अब हम बात करेंगे। दो लॉन्ग आंसर टाइप हमको मिले थे, जिसमें क्वेश्चन नंबर 19 में 3 छोटे छोटे क्वेश्चन आ गए। तो मैंने कहा ही रहा हूं कि भाई लॉन्ग आंसर टाइप का मतलब ऐसा नहीं कुछ लेंदी सा बड़ा सा, ना, लॉन्ग आंसर टाइप का सिंपल सा मतलब ऐसा है कि आपको छोटे छोटे क्वेश्चन, मतलब कई पार्ट में क्वेश्चंस दे दिए जाएंगे बस। तो क्या हुआ भाई, तो यहां पर कह रहे हैं बूम ध्वनि क्या है। ठीक है, बूम ध्वनि जो होती है मतलब अचानक से ऐसा जो बूम कहने को बताओ ना, अचानक से ऐसा कोई चीज फटा, ठीक है ना, तो उसकी ध्वनि क्या होती है, मतलब किस तरीके की ध्वनि को बूम ध्वनि कहते हैं। जैसे पटाखे फूटते हैं बम सा सीधे ऐसी आवाज आती है ना, जैसे हम भी खुद भी कहते हैं क्या बम सा पटाखा फूट गया भाई, तो पटाखे फूटने का मतलब जो बूम ध्वनि आती है उसकी बात कर रहे हैं। आगे बात कर रहे हैं मच्छर की आवाज शेर की आवाज से तीखी क्यों होती है। भाई कहने को तो भैया शेर बड़ी डरावनी आवाज करते हैं, भाई बहुत तेज आवाज करते हैं, सब डर जाते हैं, सब थर्रा जाते हैं, लेकिन जो मच्छर की आवाज होती है वो उससे ज्यादा तीखी सुनाई देती है, ऐसा क्या है। आगे बात करेंगे ध्वनि के क्या क्या अभिलक्षण है, मतलब ध्वनि के बारे में, ध्वनि तरंगों के बारे में कुछ कुछ उसके गुणों की बात करेंगे हम। तो चलिए एक एक करके इनके आंसर्स को देखते हैं। तो जैसे हम बूम ध्वनि की बात करते हैं, बूम ध्वनि मतलब किसी चीज के फटने की आवाज, अचानक से किसी चीज के फटने की आवाज जो होती है उसी को कहते हैं बूम ध्वनि। सडनली कुछ ब्लास्ट होता है उसकी जो आवाज आती है वो होती है बूम ध्वनि। ठीक है, जैसे मान लीजिए अगर एक एग्जांपल के लिए लें तो जैसे रॉकेट समझ लेते हैं भाई, रॉकेट को जब प्रोजेक्ट करना होता है तो अचानक से क्या करते हैं तो उसके लोअर हिस्से में आग लगाई जाती है और बहुत तेज, बहुत ही तेज वो क्या करता है भाई ध्वनि प्रोड्यूस करता है, क्योंकि अचानक से विस्फोट होता है।
जिसके कारण वो रॉकेट ऊपर उठना शुरू होता है। वो ध्वनि करीब करीब इतनी तेज होती है कि आपके, है ना, मतलब दरवाजे, खिड़की, पेड़ पौधे को भी उखाड़ सकती है भाई, ऐसा कुछ होती है वो। जैसे कि आपने सुना ही भाई, जो ब्लास्ट होते हैं, जो बम ब्लास्ट होते हैं, वो पूरी बिल्डिंग गिरा देते हैं। तो वो क्या करते हैं भाई, उसमें क्या होता है ऐसा, तो वो बूम ध्वनि उसी को कहते हैं। बहुत तेज वाइब्रेशन क्रिएट करते हैं। वो इतनी तीव्र वाइब्रेशन होती है कि हमारी दीवारें नहीं सह पाती हैं, पूरी बिल्डिंग की बिल्डिंग गिर जाती है। ठीक, बहुत ज्यादा नुकसान भी होता है भाई, लेकिन इसकी रिक्वायरमेंट भी बहुत सारी जगहों पर होती है। ठीक है, जैसे रॉकेट प्रोपल्शन की बात करें वहां तो रिक्वायरमेंट है ना। आइए देखिए, जब ध्वनि उत्पादक स्रोत, जहां से ध्वनि का उत्पादन होना है, ध्वनि की चाल से अधिक तेजी से गति करती है तो वायु में प्रघाती तरंग उत्पन्न करते हैं। जो स्रोत है वो बहुत तेजी से गति कर रहा है भाई, sound से भी तेज गति से चल रहा है। इन प्रघाती तरंगों में बहुत अधिक ऊर्जा होती है। इस प्रकार की प्रघाती तरंगों से संबद्ध वायु दाब में परिवर्तन एक बहुत तेज और प्रबल ध्वनि उत्पन्न होती है, जिसको बूम ध्वनि कहते हैं। रॉकेट जो चलती है भाई वो 344 मीटर पर सेकंड से चले तो इतनी जल्दी नहीं ऊपर जा सकेगी, उसको हमारे ध्वनि की चाल से तेज चलना होगा। अब उससे तेज चलेगा तो वायु के कणों क्या कहता है, संपीड़ित, तो वो संपीड़न से जो ध्वनि उत्पन्न होती है उसी को बूम ध्वनि कहते हैं। जैसे देखिए गोलियां, अब गोली भाई sound के वेव से तो चलेगी नहीं, यहां गोली से मतलब बंदूक से गोली छूटी और सामने वाले को उधर हिट किया तो बहुत तीव्र चलती है। जेट वायुयान की ध्वनि जिसकी मैं अभी बात कर रहा था, बूम में इतनी ऊर्जा होती है कि खिड़कियों के शीशे तक तोड़ सकती है और यहां तक कि भवनों को भी क्षति पहुंचा सकती है भाई। जो खिड़कियां, शीशे ये सब होते हैं ये भी टूटेंगे, छत भी टूट सकता है, इतनी तेज उसके अंदर में ध्वनि उत्पन्न होती है क्योंकि उसको बहुत तीव्र गति से जाना होता है। जब यहां पे बात करें ना कि ध्वनि उत्पादक स्रोत ध्वनि की भी चाल से तेजी से जा रहा है, जितनी तेज sound नहीं जा रहा उससे तेजी से क्या कर रहा है भाई, वो खुद ही ट्रैवल कर रहा है। तो इस कंडीशन में बूम उत्पन्न होता है, ठीक है ना। आइए बढ़ते हैं हम जरा इसके बी पोर्शन पे, जहां पे हम डिस्कस कर रहे थे कि एक मच्छर की जो आवाज होती है वो तीव्र सुनाई देती है जबकि एक शेर की नहीं। तो शेर की जो आवाज होती है मतलब तीखी सुनाई देती है, ऐसा कहने का मतलब शेर की आवाज होती है वो प्रबल होती है, ठीक है ना। लेकिन ऐसा समझ लेते हैं, एक ध्वनि ऐसी आ रही है, प्रबल तो है, लेकिन दूसरी ध्वनि वहीं पे ऐसी आ रही है। ये दूसरी वाली ध्वनि देखिए जो पर्पल कलर से बनी हुई है, ये इतनी एम्पलीट्यूड नहीं है जितनी रेड वाली की एम्पलीट्यूड है, है ना। रेड वाले का आयाम ज्यादा है, इसका आयाम देखिए बहुत कम है। मैं रेड वाले के लिए भी आयाम बनाता हूं, ये इसका आयाम ये रहा। अगर रेड वाले का आयाम देखें तो ज्यादा है, जो पर्पल कलर से बना रहे इसका आयाम कम है। फिर भी हमको जो है ना ये वाली जो ध्वनि है ये बहुत तीखी सुनाई देती है। क्यों सुनाई देती है? कि भाई इसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है। और जो शेर की आवाज है वो ऐसा होता है भाई, ये गर्जना जो उसकी आएगी उसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है बहुत ज्यादा होती है।
ठीक है ना। मतलब ऐसा कह सकते हैं कि ये बहुत जल्दी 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 अपने वेव्स कंप्लीट करता है। और इसके लिए जब बात करेंगे तो इसका तरंग दैर्ध्य जो है कम होता है। तरंग दैर्ध्य कम होता है मतलब एक साइकिल बहुत समय में कंप्लीट करता है, इसलिए ये आवाज प्रबल तो है, प्रबल है लेकिन तीखा नहीं है। तो देखिए, हालांकि मच्छर की आवाज की प्रबलता कम होती है, परंतु आवृत्ति जो है वो कैसी है भाई, अधिक है, ज्यादा फ्रीक्वेंसी इसकी। दूसरी तरफ शेर की आवाज प्रबलता तो अधिक है, परंतु इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो कम है। इसकी जो फ्रीक्वेंसी है क्या हो रही है, कम हो रही है। ध्वनि प्रबल है लेकिन ये जो फ्रीक्वेंसी है ये कम है। ये जो वेव है ये कमजोर है, प्रबल नहीं है, किंतु इनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो ज्यादा है। तो इसी अवस्था में कहते हैं, इसलिए मच्छर की आवाज शेर की आवाज से तीखी होती है। इसी कारण से जो मच्छर की आवाज है वो क्या होगी भाई, ये शेर की जो आवाज होगी उससे ज्यादा तीखी होगी, ज्यादा तीव्र होगी, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं ध्वनि के अभिलक्षण की। तो तीन अभिलक्षणों की बात कर लेते हैं, लाउडनेस, पिच और क्वालिटी और कॉल टिम्बर। ध्वनि की प्रबलता, लाउडनेस किससे डिसाइड होती है भाई, ये रहा एम्पलीट्यूड। ये अगर ऐसा बन रहा है तो मतलब ये और लाउड हो गई, ये और ऊपर तक जा रहा है मतलब और लाउड हो गई। लाउडनेस डिसाइड कौन करता है भाई, जो इसका एम्पलीट्यूड है ये लाउडनेस को डिसाइड करता है। आगे हम बात करते हैं इसके पिच की, मतलब दो आ, शब्दों के बीच में या दो वॉइस के बीच में जो डिफरेंस आता है उसको कहते हैं हम क्या भाई, तारत्व। और गुणता, गुणता ऐसी होती है कि एक ही फ्रीक्वेंसी पे बहुत सारी चीजें आ रही है, फिर भी हम डिस्टिंग्विश कर पाते हैं कि ये दो अलग अलग ध्वनि है। जैसे मान लीजिए कोई म्यूजिक बज रहा है, उसमें बहुत सारे ध्वनि सुनाई पड़ रहे हैं, लेकिन हम अलग अलग उनको कर पाते हैं, ठीक है। तो ये तीन जो थे ये ध्वनि के अभिलक्षण थे, ठीक है, उनके गुण थे अल्टीमेटली, ऐसा कह सकते हैं। मैं बढ़ूंगा जरा अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे, एंड ये आपके लास्ट क्वेश्चन था भाई, ये आपके क्वेश्चन पेपर में सबसे आखिरी क्वेश्चन था, जहां पर तीन क्वेश्चन यहां पर गिवन है। क्या क्या? फर्स्ट वन, विरलन किसे कहते हैं? ऐसा नहीं लग रहा जहां से शुरुआत करी थी खत्म भी वहीं करते हैं, ठीक है ना। मतलब प्रारंभ भी यहीं से हुआ था और अंत भी यहीं पर हो रहा है। विरलन होता क्या है भाई? तो विरलन होता है जब किसी माध्यम के अंदर हम उनके कणों को पास पास कर देते तो संपीड़न, और उन कणों को दूर दूर जाने देते हैं तो विरलन। जब निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है माध्यम में तो उसको कहते हैं विरलन, और उच्च दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता था तो उसको कहते थे हम संपीड़न। आगे बढ़ता हूं जरा, ध्वनि के ग्राफ में श्रृंग और गर्त किसे कहते हैं? ध्वनि का ग्राफ है, श्रृंग और गर्त किसको कहेंगे भाई? तो जो श्रृंग है वो सब संपीड़न, जो गर्त है वो सब विरलन। आगे, किस प्रकार कुछ प्रजातियों के शलभ आसपास उड़ते हुए चमगादड़ों से खुद को पकड़े जाने से बचा पाते हैं? मतलब कौन से ऐसे टाइप के एनिमल्स हैं जो मतलब इंसेक्ट्स कह सकते हैं, जो कि ये चमगादड़ जिसने पराध्वनि छोड़े थे उससे खुद को बचा लेते हैं भाई। मतलब रडार सिस्टम जो है आपके चमगादड़ का, उसको भी धोखा दे देते हैं। तो चलिए एक एक करके आंसर की बात करते हैं। विरलन का मतलब हमने कहा था निम्न दाब का क्षेत्र, जहां पर कण कैसे हो भाई, तो एक दूसरे से दूर दूर हो, ठीक है, एक दूसरे से कैसे दूर दूर होंगे। तो अगर ऐसा हो कि कण जो है, देखिए ये जो कण है यहां पे बिल्कुल पास पास बना दे रहा हूं मैं, और यहीं पे इन कणों को जब हमने ऐसा दूर दूर बना दिया, फिर ये कण कैसे बनने लग गए भाई, तो ये कण फिर से पास पास बनने लगे, ये कण फिर से पास पास हो गए। तो ये क्या हो गया, ये संपीड़ित क्षेत्र है, ये विरलन है, एक उच्च दाब का क्षेत्र और एक निम्न दाब का क्षेत्र। अब अगर इसको ग्राफ के जरिए डिनोट करें तो ये ऐसा बन जाता है। ये जो है ये कंप्रेशन, ये कंप्रेशन, ये रेयरफैक्शन, ये रेयरफैक्शन, है ना। कंप्रेशन मतलब ये क्या भाई, ये संपीड़न, और रेयरफैक्शन का मतलब क्या है हमारा विरलन। विरलन का मतलब होता है हमारा निम्न दाब का क्षेत्र, जहां पर जहां पर प्रेशर कम हो, और ये संपीड़न का मतलब होता है भाई हमारा उच्च दाब का क्षेत्र। वहां पर निम्न दाब का क्षेत्र होता है, यहां पर उच्च दाब का क्षेत्र होता है, ठीक है ना। अब यहां पे कह रहे हैं कि शिखर तथा शिखर तरंग का श्रृंग तथा घाटी को गर्त कहते हैं। जो शिखर है मतलब ये जो है इनको कहते हैं श्रृंग, और इनको क्या कहते हैं भाई गर्त। जो श्रृंग होती है किसको बताती है, संपीड़न को। जो गर्त होती है वो किसको बता रही है, विरलन को। जो श्रृंग होता है वो बता रही है हमारे उच्च दाब को, जो हमारा गर्त है, जो विरलन है वो हमारे निम्न दाब को। तो बी का भी आंसर हो गया। थर्ड की बात करें, शलभ पराध्वनि तरंगों के प्रति बहुत सुग्राही होते हैं। जो शलभ होते हैं वो कैसे होते हैं भाई, ये पराध्वनि तरंगों के प्रति बहुत सुग्राही होते हैं। ये क्या करते हैं, जिसके कारण आसपास उड़ रहे चमगादड़ों द्वारा उत्पन्न किए गए पराध्वनि की आवाज सुन लेते हैं और स्वयं को पकड़े जाने से बचाने में सक्षम होते हैं। ये किस तरीके के होते हैं भाई शलभ, कि ये जो चमगादड़ पराध्वनि उत्पन्न कर रहे हैं उन पराध्वनियों को सुन लेते हैं। अब पराध्वनि को सुन लेगा तो उसको पता तो चल ही जाएगा ना कि इधर साइड से कोई चमगादड़ आ रहा है, और उससे बच जाते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई भाई ऐसा हो जो कि सिर्फ वही राजा हो, कोई और उससे बच नहीं सके, या फिर ऐसा हो कि भाई वो कीड़े को खाता है तो वो खा ही जाएगा हर बार, नहीं। सबको भाई प्रॉपरली हमारी जो प्रकृति है वो बैलेंस प्रदान करती है। उसके अनुसार अगर इस शलभ को खाएगा हमारा चमगादड़ तो भाई उसको बचने का भी तरीका दिया है, वो सुन लेता है उस ध्वनि को और चमगादड़ से बच जाता है, ठीक है। तो मतलब कुल मिलाकर के हमने जो भी क्वेश्चंस कवर किए थे, जो भी क्वेश्चंस आपको दिए गए थे, वो सभी के आंसर्स आपने मैच कर लिए हैं।
अब आपको आपका फाइनल रिजल्ट मिल चुका है, आप अपने आप को इवैल्यूएट कर चुके हैं एंड इस इवैल्यूएशन के जरिए अब आप फुली कॉन्फिडेंट है अपने एग्जामिनेशन के लिए, चाहे वो स्कूल एग्जाम हो या फिर आपके लिए जो फाइनल एग्जाम आएंगे उसकी बात करेंगे, हर जगह के लिए अब हम तैयार हैं भाई। लेकिन अगर अभी भी थोड़ा सा भी, जरा सा भी कहीं पे कोई शक, संशय, डाउट रह गया हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है भाई, कमेंट सेक्शन में आप लिखिए एंड आप जाइए हमारे जो भी वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड हैं आपके लिए, कॉन्सेप्ट वीडियोस में से जाकर के देखिए, उस डाउट को दूर कीजिए और कहीं से नहीं होता है तो कमेंट सेक्शन में बोल ही रहा हूं मैं, तो आपको परेशान होने, घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है भाई, क्योंकि आप बने हुए Magnet Brains Hindi के साथ में, जहां पर आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती है। तो अभी के लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए भाई, क्योंकि Magnet Brains Hindi लेकर के आता है free education from class six to twelfth, quality content and experience teachers के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिल रहे हैं अपने अगले सेशन में। Thanks for watching.